नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं सब बेहतर होंगे और पढ़ाई लिखाई भी जारी होगा पढ़ाई लिखाई भी कोई कमी नहीं रखना है और राद दीन एक करके पढ़ाई करते रहना है तो हमने एक छोटा सा कहानी का सिरीज स्टाट किये जिसमें आप लोग देखते हैं कि हम दो-चार मिनट का आपका समय लेते हैं और एक बेहतरीन सा आपको कहानी सुनाते हैं जो आपको अंदर से मोटिवेट करेगी जो आपको अंदर से खूस रखेगी इसलिए हमने स्टाट किया क्योंकि सफलता सफल होने के लिए सबसे पहले आपको खूस रहना जरूरी है आपको मोटिवेटेड रहना जरूरी है आपको अपने लक्ष के पढ़ती अगरसर रहना जरूरी है और यही छोटी-छोटी कहानी जो हम देखते हैं यह सुनते हैं पढ़ते हैं तो यह हमको अंदर से खूस रखती हैं आप देखते होंगे कि हमको हम करने आते हैं आप भी मोटिवेटेड फिल करने लगते होंगे आप भी एनरजीटिक फिल करने लगते हों क्यों कि हम हमेसा मोटिवेटेड रहते हैं हमेसा एनरजीटिक रहते हैं तो आज की कहानी जो है आपकी छोटी सी कहानी है जिसमें आपको यह सिखाएंगा कहानी है कि अ को martial art सीखना है और हम सीखेंगे और सब को हडाएंगे ही अब जिसका एक हाथ ही नहीं अब आप सोचिंग ओकि हम आप से को कुछ नहीं पता हमको बस इतनी से पता है कि आप हमें सिखाएंगे और हम सब किसी को हर किसी को हरा देंगे वो भी बोला कि ठीक है बाकी जो लड़के थे उनको अलग-अलग तरह का पंच सिखा जाता था है, इसको बस एक ही बोला गया कि इसको प्रैक्टिस करते रहूं गुरु जी के पास गया बोला कि तो नाइन साफी है सबको अलग-अलग तरीके से सिखा रहे हम को बस एक ही तरीका सिखा रहे है कोन सा बात हुआ गुरु जी ने बोला कि हमने बोला अगर प्रैक्टिस करना है करो नहीं करना है तो वापस चल जाओ उसने बोला ठीक है, गया फिर प्रैक्टिस जाड़ी रखा, 3-4-6 महीन एक साल तको प्रैक्टिस करते रहा, उसी को प्रैक्टिस करते रहा, एक दिन वो समय आ गया कि फाइट करना था, और उस दिन जो बिजेता बनेगा वही सहंसा बनेगा, वही मास्टर बनेगा, इस इभी सबसे जबर्दस्त था उसके भिढान इसके साथ हुआ भिढंत वह इसको देख करके बहुत ही जादा खुर्स हो गया और ओबर कॉनपिड़ेंट हो गया और इसने देखा कि जो हमारे ओपोनेंट में है जो हमारे बिरोधी है उसका तो इखांत ही नहीं है और वो इतना ज़्यादा ओवर कॉन्पिडेंट हो गया और इसी मोखे का इंतेजार करके जो इस बालक का बाया हाथ नहीं था उसने तुरंथ अपना जो एक प्रैक्टिस किया था जिस पंच का उस पंच को से वार किया और वो एक ही पंच में उसका काम खतम हो गया अब बात यहाँ पे यह आती है कि उसने गुरुजी के पास गया और बोला कि ऐसा कैसे हुगा सबसे जो सबसे बढ़िया मास्टर था उसको हमने हरा दिया ऐसा कैसे हुगा तो उसका मास्टर ने बोला कि देखो जिस पंच के तुमने प्रैक्टिस की थे उस पंच में तुम्ह ज्यादा प्रैक्टिस किया था साल बर तक एक ही पंज का प्रैक्टिस किया था एक ही तरीके से दूसरा उसका यह था रीजन उसके जीतने का कि उस जो पंज का तोड़ था उस जो फाइट का तोड़ था उस तोर में बाया हाथ पकरना था सामने वाले विरोधी का कि अगर हम उस पंज को मारेंगे, तो हमारा कोई बाया हाथ पकड़ ले और हमको चित कर दे, तभी जा करके हम रुख सकते हैं, तो इसका बाया हाथ ही नहीं था, इसको बाया हाथ इसका पकड़ेगा कैसे, तो यहाँ पे आपको सीखने को क्या मिला, कि उसका कमी बाया हाथ था, लेकिन उसका बाया हाथ था ही नहीं तो कहीं न कहीं चीजे आसान हो जाती है अगर आप लगतार किसी चीज को practice करते रहेंगे तो चीजे आसान हो जाती है अगर इससे सीखने को देखा जाएं तो जैसे कि आप math को लेकर करके हमेशा पढ़सान रहते हैं, math आपको नहीं समझ में आती है, तो इसलिए नहीं समझ में आती है, क्योंकि उसको आप कमी मान बैठे हैं, अगर आप उसका लगतार practice करते हैं, तो आपको कोई रोक नहीं सकता है, तो इसलिए कोई भी चीज अगर लगतार practice कर तो आपका कमी नहीं आपका थाकत बन जाएगा तो जो भी आपकी कमी है उस कमी को दूर करें और लगतार उस पर प्रेक्टिस करते रहें अगर एक कहानी अच्छा लगा आप कॉमेंट जरूर कीजिएगा और आप पीछे आले जितने भी कहानी आपने प्याड दिया है उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और अगर इस सेशन को जाड़ी रखना है तो आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताएगे कि कहानी से आपको फैदा होता है या नहीं होता है क्यूंकि कहानी सुनाना मेरा काम नहीं है मेरा काम गरीद पढ़ाना है लेकिन हम सोचते हैं क कहींने कहीं अगर दो चार पांच मिनिट मेरा समय जाने से आपको कुछ फैदा हो जाए तो चलो भाई ये भी कर देते हैं ठीक है तो चलिए फिर मिलते हैं अगले कहानी में अभी के लिए इतना ही रखते हैं ठेंक्यू